कृषि बिल पर विपक्ष की घेराबंदी लगातार जारी है। राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी के आह्वान पर आज पूरे देश भर में कांग्रेस कृषि बिल के विरुद्ध में राजभवन में कूच कर रही है। इसी कड़ी में उत्तराखंड में भी कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंह के नेतृत्व में कांग्रेस मुख्यालय से कांग्रेस के तमाम पदाधिकारी और सैकड़ों की संख्या में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने कृषि बिल के विरोध में राजभवन कूच किया। हालाँकि पुलिस ने राजभवन से पहले कैंट रोड पर कांग्रेसियों को रोक लिया। इस दौरान पुलिस और कांग्रेसी कार्यकर्ताओं के बीच नोकझोंक भी देखने को मिली। इस बीच सड़कों पर कांग्रेसियों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। वहीं प्रीतम सिंह का कहना है कि केंद्र सरकार ने किसान विरोधी विधेयक को संसद में पारित किया है, जिससे किसान आंदोलनरत हैं। सड़कों पर उतरकर किसान संघर्ष कर रहे हैं और ऐसी विषम परिस्थिति में कांग्रेस किसानों के साथ है। इसके साथ ही प्रीतम सिंह ने कहा कि केंद्र सरकार इस किसान विरोधी बिल को जल्दी वापस लेने का काम करे।
निश्चित रूप से आज किसान जो है अपने आप को ठगा हुआ महसूस कर रहा है। हम किसानों के साथ खड़े हैं। सत्ता में बैठे हुए लोगों ने जिस तरीके से किसान विधेयक को पारित करने का काम किया और अब उस पर राष्ट्रपति महोदय जी की भी मोहर लग गई है, वो कानून बना दिया है। लेकिन किसान विरोधी जो ये बिल है, इनके खिलाफ पूरे देश के अंदर किसान लोग आंदोलनरत है और कांग्रेस ने निर्णय लिया है कि हम किसानों के साथ लाभबद्ध होने का काम करें। हमारी राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी जी ने कांग्रेस जनों का आह्वान किया है कि आज 28 सितंबर को जो है राज्यपाल आवास कूच करने का काम कांग्रेस के लोग करेंगे और मैं उसी कड़ी में उत्तराखंड राज्य में भी जो है हम राज्यपाल आवास कूच करने का काम करेंगे।
आपको बता दें कि इस कृषि बिल को लेकर विपक्ष लगातार सरकार को घेरने की कोशिश में जुटा है और सरकार से कृषि बिल वापस लेने की मांग कर रहा है। देहरादून से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।